इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Windows 11 के Laptop और Computer में फ़िल्टर कीज़ का ऑप्शन क्या होता है, फ़िल्टर कीज़ होता क्या है। तो यहाँ पर आने के लिए सबसे पहले आप स्टार्ट बटन पे क्लिक करें, सेटिंग्स के ऑप्शन पे आ जाएं। यहाँ सर्च का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ लिखें आप फ़िल्टर। मैंने फ़िल्टर कीज़ ऑन करा है तो यहाँ पर टाइम ले रहा है। देखिए जो भी लिख रहा हूँ इसमें टाइम ले रहा है। मैं आपको आगे समझाता हूँ कि ये होता क्या है। आपको फ़िल्टर कीज़ लिखना है और आप यहाँ पर देखेंगे मेरा फ़िल्टर कीज़ ऑन है। बेसिकली फ़िल्टर कीज़ ऑन होने से होता क्या है, देखिए अगर आप फ़िल्टर कीज़ ऑन रख देते हैं तो हर बटन देर से दबेगा, तुरंत नहीं दबेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं इग्नोर क्विक की स्ट्रोक्स, मैंने यहाँ पर टाइमिंग रखी है 1.4 सेकेंड, यानी अगर आप कोई बटन पे दबाएं तो तुरंत ना दबे, आपको 1.4 सेकेंड तक दबा के रखना है तभी यहाँ पर दबेगा। जैसे यहाँ पर देखिए मैं लिखता हूँ ए, तो एक बार ए पे क्लिक करूँगा तो नहीं आएगा, बट अगर मैं इसे डेढ़ सेकेंड तक दबा के रखूँगा तो ही यहाँ पर ए आएगा। तो बेसिकली ये उन लोगों के लिए होता है जिससे बार बार कुछ भी गलत गलत बटन दब जाते हैं। तो आप फ़िल्टर कीज़ ऑन रख लें तो आपको यहाँ पर टाइम सेट करना होगा और उतने टाइम बाद ही आपका जो वो बटन है प्रेस होगा। रिपीटेड रिपीटेड कुछ भी बार बार uh, नहीं होगा। ठीक है, आप अपनी मर्ज़ी से जो बटन पे प्रेस करेंगे वही बटन प्रेस होगा और उतने टाइम में आपको वो दबाना होगा। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है समझाना, लेकिन मुझे लगता है आप समझ गए होंगे।